Hello friends, welcome to study with Gyan Prakash. दोस्तों शुरू करते हैं 8 मार्च के Current Affair और उसके पहले करेंगे 6 और 7 मार्च के सभी प्रश्नों का एक सुपर फास्ट रिवीजन। तो भारतीय रेलवे के सार्वजनिक उद्यम रेलटेल के द्वारा कितने रेलवे स्टेशनों पर प्रीपेड वाईफाई की सेवा शुरू की गई है? तो इसकी संख्या 4000 है। IBA that is International Boxing Association की चैंपियन और वेटरन समिति की अध्यक्ष के रूप में चुना गया है मैरी कॉम को। लाल चावल की पहली खेप जो अभी हाल ही में अमेरिका भेजी गई, ये असम की पैदावार है। Indian Green Building Council Gold प्रमाणन प्राप्त करने वाला देश का पहला रेलवे स्टेशन बन गया है Chhatrapati Shivaji Maharaj Terminus railway station, जो कि मुंबई में स्थित है। किस संस्था ने हाल ही में freedom in world 2021 democracy under siege नामक रिपोर्ट को प्रकाशित किया है? तो ये रिपोर्ट प्रकाशित की गई है फ्रीडम हाउस के द्वारा। इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको कहाँ पर? वाशिंगटन डीसी में। और आपको ये बता दें कि इसमें जो भारत की रैंक है वो 88 है। कुल 212 देशों पर ये रैंकिंग जारी की गई है। भारत 88वें स्थान पर है। वर्ल्ड हियरिंग डे की थीम क्या रखी गई है, जो कि प्रतिवर्ष जो है 3 मार्च को मनाया जाता है। तो थीम है hearing care for all, rehabilitate communicate. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कैच द रेन अभियान शुरू किया गया है जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा। इसमें ये किया जाएगा कि जब बरसात होगा तो उसके पानी को धरती के अंदर यानी ग्राउंड वाटर के रूप में कलेक्ट करने की यहाँ पर व्यवस्था है। और वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे 2021 की थीम है forest and livelihood, sustaining people and planet. हाल ही में भारतीय team ICC test team ranking में न्यूजीलैंड को पीछे छोड़कर पहले स्थान पर पहुंच गई है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में आयोजित सैन्य कमांडरों के संयुक्त सम्मेलन के समापन सत्र की अध्यक्षता की है? सही जवाब इसका गुजरात है। जन औषधि दिवस 2021 की थीम रखी गई है सेवा भी रोजगार भी। और यह भी याद रखना कि 1 से लेकर 7 मार्च तक जन औषधि सप्ताह भी मनाया जाता है, 1 से 7 मार्च। और जन औषधि दिवस ये होता है 7 मार्च को। 2021 की थीम है सेवा भी रोजगार भी। किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा की फिल्म का गोल्डन ग्लोब अवार्ड दिया गया है? तो ये फिल्म है मिनारी। 1 अप्रैल से दिसंबर 2020 के दौरान भारत में कुल प्रत्यक्ष विदेशी निवेश जो आकर्षित हुआ, तो ये अमाउंट है sixty seven point fifty four, sixty seven point five four billion dollar. और हाल ही में हिंद महासागर क्षेत्र में सैन्य और व्यापारिक नौसेना के जहाज़ों की गतिविधियों की निगरानी के लिए डीआरडीओ द्वारा कौन सा उपग्रह विकसित किया गया है? तो ये जो सैटेलाइट है इसको नाम दिया गया है सिंधु नेत्र। और अब बारी है आज के प्रश्नों की, लेकिन उसके पहले आपको बता दें कि पिछले महीनों के जो Current Affair हैं उसकी PDF आपको अवेलेबल करवा दी गई है। ये PDF आपको आपके हैंड रिटन Notes की तरह ही लगेगी और इसे याद करना बहुत ही आसान होगा।
परचेज करना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो आइए शुरू करते हैं अब 8 मार्च के सभी प्रश्न। बांग्लादेश की आज़ादी के 50 साल पूरे होने के अवसर पर बोईसाकई टीवी ने बांग्लादेश में पहली बार ट्रांसजेंडर न्यूज़ एंकर को नियुक्ति दी है। अब यहाँ पर आपको ये बताना है कि ये जो ट्रांसजेंडर न्यूज़ एंकर हैं इनका नाम क्या है। तो इनका नाम है तस्नुआ आनंद शिशिर। क्या नाम है? तस्नुआ आनंद शिशिर। तो विकल्प ए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है, इसको आपको बिल्कुल याद रखना है। तस्नुआ आनंद शिखिर जो कि एक टैलेंटेड मॉडल और एक्टर भी हैं, तस्नुआ आनंद शिखिर बतौर न्यूज़ प्रेजेंटेटर के रूप में अपनी नई पारी का आगाज आज यानी कि 8 मार्च से कर रही हैं। और जैसा कि आप जानते हैं 8 मार्च को प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न ये होगा कि कौन सा देश हाल ही में 10 लाख रुपए का नोट जारी करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। हालांकि ये नोट आपको बहुत बड़ी लग रही है लेकिन इसकी कीमत बहुत ही कम है। दोस्तों आपको बता दें कि ये देश है वेनेजुएला, ऑप्शन सी, दक्षिण अफ्रीकी देश है ये। और यहाँ पर जो 10 लाख रुपए का नोट जारी किया गया है, अगर इस 10 लाख रुपए को, अच्छा एक बात और भी कि ये जो मुद्रा होती है वेनेजुएला की उसको बोलीवर कहा जाता है, उसका नाम बोलीवर है। तो 10 लाख बोलीवर का जो नोट होगा अगर इसे आप इंडियन करेंसी में बदलेंगे तो ये मात्र 36 रुपये में आएगा। इसे आप यूँ समझिए कि अगर आप भारत में एक रुपए की टॉफ़ी परचेज करते हैं, वही टॉफ़ी अगर वेनेजुएला में बेची जाएगी तो उसकी कीमत अबाउट पच्चीस हज़ार रुपये होगी, पच्चीस हज़ार बोलीवर। ठीक है, तो वहाँ पर महंगाई बहुत ही अधिक है। अगर भारत में आलू की कीमत 20 रुपये किलो है तो ये आलू वहाँ पर लगभग पाँच लाख बारह हज़ार बोलीवर यानी कि वेनेजुएलियन मुद्रा जो होगी उतना पैसा आपको वहाँ पर देना होगा। 2013 से ही यहाँ पर मंदी का दौर जारी है। और फिलहाल अगर आप चाहेंगे तो मैं इस पर एक कंप्लीट वीडियो आपको उपलब्ध करवाऊंगा ताकि आप इस देश की हालत को बेहतर तरीके से समझ सकें। और वेनेजुएला की जो राजधानी है वो काराकस है, ये भी आपको याद रखना होगा। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस संगठन ने फूड वेस्ट इंडेक्स जारी किया है? फूड वेस्ट इंडेक्स, तो जैसा कि आप जानते हैं और भारतीय घरों की एक परंपरा होती है कि लोग थाली में जितना लेते हैं उसमें से कुछ न कुछ छोड़ते ज़रूर हैं। और यही वजह है कि दुनिया में लगभग 3 अरब आबादी जो कि खाने को नहीं पा रही है और बाकी के लोग जो खाने को पा रहे हैं वो 3 अरब आबादी के बराबर जो भोजन होता है उसको बेकार कर रहे हैं, फेंक रहे हैं। तो फिलहाल ये जो इंडेक्स जारी किया गया है फूड वेस्ट इंडेक्स, इसे जारी किया गया है यूएनईपी के द्वारा। तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। तो दुनिया भर में 2019 में अनुमानतः तिरानवे करोड़ 10 लाख टन खाना बर्बाद हो गया, जो कुल उपलब्ध खाने का 17% है। मतलब समझिए कि अगर आप 100 किलो गेहूं है तो उसमें 17 किलो आप फेंक दे रहे हैं, इसको आप ऐसे समझिए। संयुक्त राष्ट्र की ओर से तैयार खाने की बर्बादी के सूचकांक report UN food waste index report 2021 के मुताबिक इतना खाना घरों, खुदरा दुकानदारों, रेस्तराओं समेत भोजन करवाने की अन्य जगहों पर बर्बाद हुआ है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम ने यह इंडेक्स 4 मार्च को जारी किया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया की 3 अरब आबादी को अच्छा खाना नहीं मिलता है। फिलहाल दक्षिण एशियाई देशों में भारत सबसे अच्छा है, लेकिन खाना तो बर्बाद हो ही रहा है। दक्षिण एशियाई देशों की बात करें तो भारत में सालाना प्रति व्यक्ति 50 किलो खाना बर्बाद होता है। मतलब प्रति व्यक्ति मतलब हम और आप भी इसमें शामिल हैं, 50 किलो खाना हम लोग एक साल में बर्बाद कर देते हैं। हालांकि 82 किलो के साथ अफगानिस्तान दक्षिण एशियाई देशों में पहले स्थान पर है। इसके बाद उन्यासी किलो के साथ नेपाल, नेपाल वाले और भी बर्बाद करते हैं, 76 किलो के साथ श्रीलंका और 74 किलो के साथ पाकिस्तान और फिर 65 किलो के साथ बांग्लादेश का नंबर आता है। अब इसे ऑफिशियल डेटा आप मत मानिए, बस आप ये समझ के चलिए कि जो खाना आप फेंक रहे हैं वही भोजन प्राप्त करने के लिए बहुत सारे लोग अपनी जान दे दे रहे हैं। तो दोस्तों खाने का सम्मान करें, अन्न का सम्मान करें और अगर आपके पास अधिक है तो उसे किसी के पेट में डालो यार, ज़्यादा बेटर होगा। आगे बढ़ते हैं और उसके पहले आपको बता दें यूएनईपी के बारे में, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम के बारे में। तो इसका मुख्यालय आपको कहाँ पर मिलेगा? इसका मुख्यालय मिलेगा आपको केन्या नैरोबी में। स्थापना इसकी हुई थी 5 जून 1972 में और इसके जो फाउंडर थे वो थे मॉरिस स्ट्रांग। वर्तमान में इंगर एंडरसन इसके हेड हैं। तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट। आगे बढ़ते हैं। तो प्लेटिपस के प्रजनन और पुनर्वास को बढ़ावा देने के लिए किस देश ने पहला प्लेटिपस अभयारण्य स्थापित किया है? और ये क्वेश्चन बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सही जवाब इसका है ऑप्शन बी, ऑस्ट्रेलिया। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलियाई संरक्षणवादियों ने प्लेटिपस के प्रजनन और पुनर्वास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से दुनिया के पहले अभयारण्य का निर्माण करने की अपनी योजनाओं की घोषणा की है। गौरतलब है कि जलवायु परिवर्तन के कारण बत्तख मुंह स्तनपायी विलुप्त होने की कगार पर है। टारोंगा कंजर्वेशन सोसाइटी ऑस्ट्रेलिया और न्यू साउथ वेल्स राज्य सरकार ने वर्ष 2022 तक सिडनी से तीन सौ इक्यानवे किलोमीटर दूर एक चिड़ियाघर में अर्धजलीय जीवों के लिए विशेषज्ञ सुविधा, ज़्यादातर तालाब और माद बनाने की योजना की घोषणा की है। तो ये जीव जो है खतरे में आ गया है। फिलहाल दुनिया के बहुत सारे जीव हैं जो कि खतरे में आ चुके हैं। किस मंत्रालय ने हाल ही में नगर पालिका कार्य प्रदर्शन सूचकांक 2020 को जारी किया है? अब ये क्वेश्चन तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और इसे अभी हाल ही में जारी किया गया है आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा। तो हाल ही में आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय ने ईज ऑफ लिविंग सूचकांक 2020 जारी किया है और साथ ही साथ नगर पालिका कार्य प्रदर्शन सूचकांक 2020 भी जारी किया गया। तो यहाँ पर हम बात करेंगे नगर पालिका कार्य प्रदर्शन सूचकांक 2020 के बारे में, तो जिसे जो है ईज ऑफ लिविंग सूचकांक 2020 के साथ ही जारी किया गया था। यह सेवाओं, वित्त, नीति, प्रौद्योगिकी और शासन के विभिन्न क्षेत्रों में नगर पालिकाओं के स्थानीय सरकारी कार्यों की जांच करता है। यह स्थानीय शासन प्रणाली में जटिलताओं को सरल बनाने, उनका मूल्यांकन करने, पारदर्शिता और जवाबदेही में लोकाचार को बढ़ावा देने का प्रयास भी करता है। तो यहाँ पर कुछ श्रेणियाँ बनाई गई हैं। एमपीआई, जिसको आप क्या कहेंगे, म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स, इसको एमपीआई भी आप कह सकते हैं। तो एमपीआई 2020 के तहत मूल्यांकन की रूपरेखा में नगर पालिकाओं को उनकी जनसंख्या के आधार पर बांटा गया है। मिलियन प्लस मतलब एक मिलियन से अधिक आबादी वाली नगर पालिका, एक मिलियन से कम जनसंख्या वाली जो नगर पालिका है, तो दो श्रेणियों में से बांटा गया है। मिलियन प्लस श्रेणी में अगर बात करें तो इंदौर को पहला स्थान मिला है, इसके बाद दूसरे स्थान पर सूरत है और तीसरे स्थान पर भोपाल। एक मिलियन से कम जनसंख्या वाली जो श्रेणी है इसमें एनडीएमसी शीर्ष स्थान पर रही है, इसके बाद तिरुपति और फिर गांधीनगर का स्थान आता है। ईज ऑफ लिविंग सूचकांक के बारे में पहले के वीडियो में मैं आपको बता चुका हूं, लेकिन यहाँ पर सभी फैक्ट को एक बार हम लोग तेजी से रिवाइज कर लेते हैं। ईज ऑफ लिविंग सूचकांक 2020, तो इसे जो है आप ई ओ एल I के नाम से भी जानेंगे। तो इसे भी दो कैटेगरीज में बांटा गया था, मिलियन प्लस श्रेणी और एक मिलियन से कम जनसंख्या वाली श्रेणी। तो मिलियन प्लस श्रेणी में शीर्ष प्रदर्शक जो है वो बेंगलुरु के बाद दूसरे स्थान पर पुणे है और तीसरे स्थान पर है अहमदाबाद। जब से जबकि सबसे खराब प्रदर्शन इसमें किया गया है अमृतसर के द्वारा, गुवाहाटी, बरेली, धनबाद और श्रीनगर के द्वारा। अब अगर बात करें एक मिलियन से कम जनसंख्या वाली श्रेणी के अंतर्गत तो शीर्ष प्रदर्शक रहा है शिमला, शिमला पहले स्थान पर है, इसके बाद है भुवनेश्वर, फिर आता है सिलवासा का स्थान। सबसे खराब प्रदर्शन किया गया है अलीगढ़, रामपुर, नामची, सतना और मुजफ्फरपुर के द्वारा। तो सबसे खराब में अलीगढ़ पहले स्थान पर है। किस संगठन ने हाल ही में एआई, एआई का मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, दैट इज कृत्रिम बुद्धिमत्ता, तो एआई गेम चेंजर्स नामक कार्यक्रम शुरू किया गया है। सही जवाब इसका होगा ऑप्शन ए नास्कॉम। तो नास्कॉम के बारे में जान लीजिए, इसका फुल फॉर्म होता है the National Association of Software and Service. तो यहाँ पर जो National Association of Software and Service company है, इसने माइक्रोसॉफ्ट के साथ साझेदारी में भारत में एआई गेम चेंजर कार्यक्रम को शुरू किया है और इसका उद्देश्य है कि पूरे भारत में कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इससे जुड़े नवाचारों को बढ़ावा देना। इसे एआई फॉर इंडिया मिशन के तहत लॉन्च किया गया है। अगर हम बात करें नास्कॉम के बारे में तो इसके चेयरपर्सन हैं यूबी प्रवीण राव। स्थापना इसकी हुई थी 1 मार्च 1988 में। हेडक्वार्टर मिलेगा आपको नई दिल्ली में। इस जो संस्था का उद्देश्य है वो है पॉलिसी एडवाइजरी। और यहाँ पर ध्यान देना आप एक बात का कि ये जो संस्था है बेसिकली ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के तहत काम करती है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन होगा कि किस कंपनी ने युवाओं को मुफ्त स्किल डेवलपमेंट के लिए गोवा की राज्य सरकार से साझेदारी की है? तो ये साझेदारी, ये साझेदारी की गई है आईबीएम के द्वारा। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। तो आपको बता दें कि मार्च 2021 को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मशीन, इसको इंटरनेशनल इंटरनेशनल बिजनेस मशीन इसका फुल फॉर्म होता है। तो इसमें जो है भारत के जो राज्य हैं उसके अंतर्गत छात्रों, नौकरी चाहने वालों और उद्यमियों के मुफ्त ऑनलाइन पाठ्यक्रम प्रदान करने के लिए गोवा की राज्य सरकार के साथ भागीदारी की गई है। और यह पहल आईबीएम स्किल बिल्ड प्रोग्राम के माध्यम से एक वर्ष में 10 संस्थानों में 10,000 युवाओं को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से किया गया है। इसका उद्देश्य होगा छात्रों, नौकरी चाहने वालों और उद्यमियों के लिए तकनीकी और व्यावसायिक कौशल बढ़ाना। तो इस कार्यक्रम को आईबीएम इंडिया, तकनीकी शिक्षा विभाग गोवा और रीचा R E A C H A यानी कि संरक्षण बागवानी और कृषि विज्ञान के लिए अनुसंधान और विस्तार संघ के द्वारा संयुक्त रूप से लागू किया गया है। आईबीएम के बारे में बात करें तो इसके जो एमडी हैं, प्रबंध निदेशक, ये हैं संदीप पटेल। मुख्यालय मिलेगा आपको बेंगलोर में, स्थापित हुआ था 1992 में। गोवा के बारे में बात करें तो 1961 में गोवा को जो पुर्तगाली थे उनके नियंत्रण से मुक्त किया गया था। और यहाँ पर जो प्रसिद्ध झरने हैं उसमें एक है अरवलम, दूसरा है दूध सागर झरना और एक है वहाँ पर केसरवाल झरना। किस संगठन ने हाल ही में वर्ल्ड फॉरगॉटन फिश रिपोर्ट जारी किया है? तो ये जो रिपोर्ट है जिसे जारी किया गया है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के द्वारा। आप जानते होंगे इसका full form World Wide Fund for Nature, option A यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। तो फ्रेंड्स डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के बारे में जान लीजिए। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ मतलब World Wide Fund for Nature. इसे basically World Wild Life Fund के नाम से भी जाना जाता है। ये क्या है? ये एक इंटरनेशनल नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी स्थापना हुई थी 1961 में और इसका काम है पूरी दुनिया में जो जंगली जीव हैं उनको रक्षित करना और जो पर्यावरण में अधिक से अधिक क्षरण मानव के द्वारा किया जा रहा है उसको बचाना। और हेडक्वार्टर मिलेगा आपको स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में। स्थापना 29 अप्रैल को हुई थी 1961 में और डायरेक्टर इसके हैं मार्को लैम्बर्टिनी, ठीक है, इसके डीजी हैं, तो ये आपको याद रखना है। और World Wild Life Fund for Nature ने विभिन्न संरक्षण समूहों के साथ वर्ल्ड फॉरगॉटन फिश रिपोर्ट तैयार किया है और इस रिपोर्ट में बताया गया है कि ताज़े पानी की एक तिहाई प्रजातियां विलुप्ति के कगार पर पहुंच गई हैं, जो मछली की प्रजातियां हैं। और ये भी है कि पूरी दुनिया में जो मछलियां होती हैं, ताज़े पानी मछलियां, वो पोषण का एक बहुत ही उपयुक्त आधार मानी जाती हैं और इनसे अगर ये प्रजातियां विलुप्त हो जाती हैं तो निश्चित रूप से इसका प्रभाव संपूर्ण मानव सभ्यता पर भी पड़ने वाला है। किस राज्य ने हाल ही में राज्य से स्थानीय लोगों के लिए निजी क्षेत्र में 75% नौकरियां आरक्षित कर दी हैं? यानी कि जो प्राइवेट सेक्टर है उसमें से 75% नौकरियां जो होंगी वो वहीं के राज्य के लोगों को दिया जाएगा और अगर कोई कंपनी ऐसा नहीं करती है तो उसके लिए दंड का प्रावधान भी किया गया है। तो ये व्यवस्था की गई है ऑप्शन बी हरियाणा में।
तो हरियाणा के जो मुख्यमंत्री हैं ये हैं मनोहर लाल खट्टर और राज्यपाल हैं सत्यदेव नारायण आर्य। और इस अधिनियम का के तहत पचास हज़ार रुपये तक के सकल मासिक वेतन वाली पचहत्तर प्रतिशत नौकरियाँ जो हैं वो आरक्षित कर दी गई हैं हरियाणा के लोगों के लिए। मेजर ध्यानचंद स्टेडियम योजना को किस राज्य ने अपने बजट में स्थान दिया है? अभी हाल ही में राजस्थान ने अपना बजट प्रस्तुत किया है जिसमें मेजर ध्यानचंद स्टेडियम योजना को विस्तार किया गया है और इसके अंतर्गत प्रत्येक बाल, जो ब्लॉक है वहाँ का, वहाँ पर एक ऐसा स्टेडियम बनाया जाएगा ताकि वहाँ के जो युवा हैं और जो बच्चे हैं उनका शारीरिक और मानसिक विकास उपयुक्त तरीके से हो सके। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने जाना था कि स्वामी विवेकानंद कहा करते थे कि मैं कहूँगा कि जब आप पढ़ते पढ़ते थक जाएं तो आप थोड़ा सा खेल खेलें, एक स्वस्थ शरीर में ही एक तेज़ दिमाग निवास करता है। आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, लेकिन उसके पहले आपको ये बता दें कि कर्क रेखा ये भारत के आठ राज्यों से गुजरती है, इसमें राजस्थान भी आता है और राजस्थान के साथ जो आठ राज्य हैं उसके लिए एक ट्रिक है, गमछा झार मित्र पे। अब यूपी के लोग तो इसे समझ गए होंगे गमछा का मतलब क्या होता है। ये एक ऐसा कपड़ा होता है जिसे यूपी में अक्सर लोग अपने साथ रखते हैं, यूपी बिहार के लोग। और यहाँ पर इसको आप एक बार याद कर लोगे तो फिर आपको याद रहेगा कि वो आठ राज्य कौन से हैं जहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कि कर्क रेखा गुजरती है। तो गमछा झार मित्र पर मतलब ग से गुजरात, म से मध्य प्रदेश, छ से छत्तीसगढ़, झारखंड, र से राजस्थान, मित्र से क्या हो गया मिजोरम और त्रिपुरा, पे से हो गया पश्चिम बंगाल। यानी कि गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, राजस्थान, मिजोरम, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल। तो ये ट्रिक अगर आपको याद रही तो कर्क रेखा पर जो आठ राज्य हैं वो आपको आसानी से याद रहेंगे। एक किताब आई है the pain free mindset, the pain free mindset, और ये किताब लिखी गई किसके द्वारा? तो ये किताब लिखी गई है डॉक्टर दीपक रविंद्रन के द्वारा। हालांकि ये किताब अमेजन पर उपलब्ध है लेकिन इसकी कास्ट बहुत है, तो इसकी जो कास्ट है वर्तमान में वो पंद्रह सौ ग्यारह रुपये है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये किताबें सभी लोग नहीं पढ़ सकते हो। Freedom in the world report 2021 में भारत की रैंक क्या है, ये क्वेश्चन मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं दोबारा बता देता हूँ कि freedom in the world report, जिसे फ्रीडम हाउस, जिसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है अमेरिका में, के द्वारा जारी किया गया है और इसमें भारत की रैंक है सी एटी एट। हालांकि ये जो रिपोर्ट जारी की गई है तो इसे जो है भारत में विवादित मतलब बताया जा रहा है, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि ये पक्षपातपूर्ण रिपोर्ट है और इसमें यह बताया गया है कि भारत वर्तमान में जो स्वतंत्र रूप से, आंशिक स्वतंत्र रूप से अब दिखाया जा रहा है, तो 100 के मानक पर भारत को जो है 67 स्कोर दिया गया है। 100 स्कोर के साथ सबसे स्वतंत्र देशों में फिनलैंड, नॉर्वे और स्वीडन है और इस रिपोर्ट को 1973 से प्रतिवर्ष प्रकाशित किया जाता है। 211 देशों में भारत जो है वो 88वें स्थान पर इसमें दिखाया गया है।
चलिए आगे बढ़ते हैं और अब आपको बता दें क्विज नंबर सिक्स के आंसर को। तो दिल्ली को एनसीटी यानी कि राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश संविधान के किस संशोधन से बनाया गया था? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, सिक्सटी नाइनवा जो संशोधन हुआ था उसी के अंतर्गत। और दोस्तों क्विज नंबर सेवन और एट को आज हम लोग इस वीडियो में एक साथ करेंगे। तो दोनों प्रश्न आपके सामने हैं, दोनों का उत्तर आपको लिखना है। और जैसा कि आपने देखा था कि जो वीडियो नंबर सेवन था यानी कि मार्च सेवन का जो वीडियो था वो बहुत ही संक्षिप्त था, तो उसमें जो प्रश्न छूट गए थे उसको हमने इस वीडियो में कवर किया है। उसमें क्विज भी नहीं था तो उस क्विज को भी आज हम आपसे पूछ रहे हैं। दो क्वेश्चन आपके सामने हैं, इसका जवाब आपको लिखना है डिटेलिंग के साथ। हाल ही में जारी भ्रष्टाचार बोध सूचकांक, very very important question, corruption perception index CPI 2020 में भारत की रैंक क्या है? चार विकल्प आपके सामने हैं। और दूसरा क्वेश्चन होगा, जून 2020 में कश्मीर की गलवान घाटी में चीनी सैनिकों के साथ संघर्ष में शहीद हुए सोलहवीं बिहार रेजिमेंट के commanding officer colonel B Santosh Babu ji को मरणोपरांत किस शौर्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? चार विकल्प हैं, परमवीर चक्र, महावीर चक्र, अशोक चक्र या फिर कीर्ति चक्र। तो इन दोनों प्रश्नों के उत्तर को आपको लिखना है डिटेलिंग के साथ। और अब आपको याद दिला दें कि Current Affairs की जो PDF है फरवरी माह की वो भी आ गई है। अगर आप उसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो इसी के साथ हम विदा लेते हैं आपसे इस वीडियो में। शीघ्र ही मिलेंगे एक नए वीडियो में कुछ नए ज्ञानवर्धक बातों के साथ। आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।